सुप्रिया आप सभी को सुप्रिया एजूकेशन हब यूटूब चैनल पर स्वागत करती हूँ आज के वीडियो में क्या देखने वाले है पिछले वीडियो में हम लोग abstract algebra के 2015 में जितने भी question आये है सभी question को हम लोग solve किये थे आज के वीडियो में abstract algebra के 2016 के जितने भी question I waste सभी question को solve करने वाले है तो देखिए पिछला वीडियो जो में 2015 का आप लोग को question bank का solution provide करवाई थी अगर आप लोग को उसका pdf चाहिए तो मुझे टेलिग्राम या इंस्टा कहीं भी contact करके मुझे ले सकते हैं तो चलिए आज का class start करते हैं इससे पहले आप लोग के जितने भी friends है ना जिनका mathematics honors part 2 का exam है सभी को इस वीडियो को share कर दीजिए तक कि सभी लोग student अच्छे तरीके से अपना question bank complete कर लेंगी क्योंकि आप सभी का examination form June में भरा जाएगा चलिए start करते हैं आज का class question number 8 का एक है so that in a group identity element is unique and each element of the group has a unique universe तो देखिए प्रूफ क्या करना है यह समझे है प्रूफ करना है किसी भी group में कोई भी group में जो identity element होता है यूनिक होता है मतलब एक ही इस group में कोई एक ही identity element होगा ऐसा नहीं किसे अगर इस group में 1,2,5,6 element है तो 2 भी इसका identity element है और 6 भी ऐसा नहीं कोई एक ही आप लोग का इसका identity element होगा और उसका inverse भी जोगा and each element of the group है जो unique inverse और group में जितने भी element होगा उसका जो universe होगा वो unique होगा unique मतलब एक उसके जैसा कोई दूसरा नहीं है उके unique मतलब क्या होता है और भी थी है मतलब कि उसके जैसा कोई दूसरा नहीं है तो चलिए पहले हम लोग क्या दिखाएंगे पहले हम लोग दिखाएंगे we have to show we have to show identity element of a group is unique हम लोग को क्या प्रूप करना है हम लोग को दिखाना है identity element जो होता है न गुरूप का वो unique होता है तो चलिए हम लोग माल लिए क्या जी एक ग्रूप है let g be a group and e be the identity element of g माल लिए क्या जी एक group है जिसमें e हम लोग का है न identity element है तो क्या हो जागा देन a into e बराबर e into a equal to a देखिए कोई भी एक element होगा अगर उसमें से identity को multiply करते है तो वह same ही आता है तो a के बराबर आता है equation 1 for all that a belongs to g अब हम लोग क्या करेंगे देखिए हम लोग को क्या दिखाना है इसका identity element है तो एक ही है लेकिन हम लोग एक दूसरा identity element माल लेंगे e dash और बाद में जाके हम लोग को पता चलेगा e है e जो की पहले identity element हो और दूसरा element मालने हम लोग e dash दोनों के दोनों आपस में बराबर है त तो if possible let e dash with the other identity element of g एक दूसरा identity element माल लेंगे किसका g का माल लेंगे तो यहां से क्या जाएगा e dash a equal to a e dash equal to a for all equation 2 for all that a belongs to g तो यह हम लोगा equation 1 है और यह हम लोगा equation 2 है चलिए जो equation 1 है na equation 1 a e equal to e a equal to a यह equation तो सभी a के लिए true है for all that a belongs to g तो इसमे g में जितने भी elements है वो सभी के लिए यह equation true है तो हम लोग क्या करेंगे हम लोग माल लेंगे क्या e dash जो है e dash वो बिलोंग कर रहा g में तो मतलब e dash अगर बिलोंग कर रहा है g में तो हम लोग e देखें यहाँ पर पढ़िए क्या लिखावा है since equation 1 is true for all a belongs to g सभी a के लिए equation 1 true है तो हम लोग क्या माल लिए and e1 belongs to g तो g में हम लोग का e1 belongs कर रहा है therefore तो therefore हम लोग क्या माल लेंगे a जो है न a वो किसके बराबर है वो बराबर है e dash के तो in equation 1 we have तो हम लोग a के जगा पर e dash रखेंगा तो यहां से equation 3 बनेगा और जो हम लोग का equation 2 है वो भी सभी के लिए true है again since equation equation 2 since equation 2 is true for all a belongs to g and e belongs to g for all a belongs to g and e belongs to g therefore a equal e के हो जागा in equation 2 we get यहा जागा और equation 3 और equation 4 को देखेंगे तो from equation 3 and 4 we get e equal to e dash और हम लोग यहां से क्या देखे hence the identity element of group is unique और इस तरीके से हम लोग क्या प्रूफ के जो identity element होता है न वो किसी group का वो unique होता है अब हम लोग को क्या प्रूफ करना है again we have to prove that the inverse of an element in a group is unique तो अब हम लोग क्या प्रूफ करना है जो इसका inverse होगा न वो unique होगा तो हम लोग क्या करेंगे जी एक ग्रूप माल लेंगे, let g be a group and a be an element of g जी एक ग्रूप है जिसमें a है ना उसका element है और a inverse जो है, let a inverse be the inverse of a then क्या होजागा a into a inverse equal to a inverse into a equal to e equation 1 where e is the identity element अब हम लोग क्या करेंगे if possible एक a dash अलगा other माल लेंगे other inverse है तो यहां से क्या equation बन जागा a into a dash equal to a dash a equal to e और equation 2 अब हम लोग क्या करेंगे equation 1 में दोनों तरफ a dash से multiply करेंगे क्या करेंगे equation 1 में दोनों तरफ a dash से multiply करेंगे तो यहां पर equation 3 आ जागा और equation 2 जो है ना उसमें a inverse से multiply करेंगे equation 1 में हम लोग a dash से multiply करेंगे और equation 2 में A inverse से multiply करेंगे right में तो हम लोगों को क्या निकल के आएगा हम लोगों को निकल के आएगा यह ओके तो equation 3 और equation 4 को अगर आप लोग ध्यान से देख पारे होंगे तो यह दोनों associative law से आपस में बराबर है यह दोनों आपस में बराबर होगा तो यह दोनों आप लोगों देख पारे होंगे दोनों associative law से बराबर है तो left hand side वाले term अगर equal है तो right side वाला भी equal होगा मतलब a dash वह किसके बराबर आगया a dash जो है न वह हम लोगों का a inverse के बराबर आगया तो यहां से हम लोग क्या बोलेंगे hence the inverse of an element in a group is unique तो इस तरीके से हम लोग क्या के इस तरीके से हम लोग question number 8 के option number a को solve कर चुके है अब हम लोग question number 8 के option number b को देखेंगे okay देखें question number 8 का option number b क्या है if a and b be the elements of g proved that the equation ax equal to b and y equal to b have unique solution in g हम लोग को क्या प्रूफ करना है जो ax equal to b है उसका solution जो होगा न वो unique होगा और y equal to b है उसका भी solution जो होगा वो unique होगा चलिए पहले ax equal to b वाला solve करते हैं तो हम लोग के पास क्या है we have ax equal to b मृल्टिप्लाइंग बोच साइड by a inverse ok हम लोग क्या करेंगे दोनों तरफ a inverse से left साइड मृल्टिप्लाइ करेंगे क्या क्या करेंगे multiplying बोच साइड by a inverse on the left where a inverse is the inverse off a belongs to g we get क्या है जागा a inverse ax equal to a invert b और associative लोग लोगा हैंगे तो यहांसे क्या है जागा a inverse a into x to a inverse b है आफ हम लोग को क्या करेंगे इस इक्स incident विसे और ऑवराबरी आगा तो हम लोग को AX equal to B है equation, अगर इसका solution C है मतलब इसको satisfy करेगा A C equal to B, हम लोग क्या करेंगे, दोनों तरफ A inverse left दे मल्टिप्लाइ कर देंगे, तो A inverse A into C equal to A inverse B, यहां से associative लोग लगाएंगे, A inverse A into C equal to A inverse B, और यहां से A into A inverse जो है नो, वो E के वरावर होता है, identity element के, E into C equal to A inverse B, और यहां से हम लोग क्या है, C equal to A inverse B, तो हम लोग क्या देखे, पहले भी हम लोग का A inverse B था, और हम लोग दूसरा solution माने X equal to C, वो भी बात में जाके, हम लोग को A inverse B ही मिला, तो मतलब हम लोग यहां से क्या बोल सकते हैं, hence the solution of AX equal to B is unique, अब हम लोग दूसरा वाला क्या है, now we have Y equal to B, तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग को क्या है, Y equal to B है, तो multiplying both side by A inverse, हम लोग A inverse से multiply करेंगे, right side में, तो हम लोग को Y into A inverse equal to B A inverse आजाएगा, और यहां से क्या आजाएगा, Y into A inverse, मतलब एसोसियेटिव लो लगाएंगे, और फिर A into A inverse जो है, वो आइ Y equal to क्या है, Y equal to B into Y equal to B A inverse आजाएगा, अब हम लोग क्या करेंगे, एक अनदर सलूशन माल लेंगे, if possible, let Y equal to C be another solution of Y equal to B, तो हम लोग क्या है, Y के जगह पे C रखेंगे, C A equal to B, right side में A inverse से multiply करेंगे, तो हम लोग को यह आएगा, और फिर associative लोग लगाएंगे, अब इसको देखेंगे, तो क्या है, B A inverse आया, पहले भी B A inverse आया, फिर से हम लोग किये तो B A inverse आया, तो यहां से हम लोग क्या बोलेंगे, hence the solution of Y equal to B is unique, और इस तरीके से हम लोग का question number 8 का, option number A, option number B, दोनों को complete कर चुके है, अब हम लोग question number 9 के तरफ move करेंगे, state and prove language and theorem, पहले भी हम ल थोड़ा सब problem होता है, लेकिन यहीं, दो तीन बार वीडियो को देखता है, फिर दो तीन बार लिखता है, तो फिर वह फैमिली हो जाता है उसके साथ, और फिर वह अच्छे से समझ में आ जाता है, पहली बार में किसी को भी समझ में नहीं आता है, उतना talented को नहीं होता है, चलिए 9 का यह क्या है, इसको करें, मैं आप लोगों को जब concept पहा रही थी, तो बताए थी language theorem क्या होता है, लेंगरेंस थिरम जो होता है, वो डिवाइजर होता है, इसके order of group के, चलिए इसको हम लोग प्रूफ करते है, क्या है हम लोग का, एक जी माल लेंगे क्या, लेट ज अबरी सब ग्रूफ, देन दा ओर्डर अफ एवरी सब ग्रूफ, एच ऑफ जी इजा डिवाइजर अब दा ओर अटर अब दा ग्रूफ, जी, ओके, यह हम लोग का statement है, किसका statement है, लेंगरेंस थियूरम का, अब हम लोग क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे, तो क्या लेट दा order of the finite group let the order with your finite group finite group order वो एन है and the order of its group H and the order of its subgroup HBM हम लोग क्या करेंगे finite group मानेंगे जिसका order in होगा and subgroup मानेंगे G का जिसका order जो है वो एम होगा तो let the elements of H, H का elements क्या हो जागा H1, H2, H3 मतलब HM तख हो जागा क्यों HM तख होगा क्यों कि इसका order M है मतलब है M number of elements है तो H का element ऐसे लिख लेंगे तो let A1 belongs to G अब हम लोग क्या माल लेंगे G में A1 belong कर रहे है तो हम लोग को A1 लिखना है तो A1 जो है ना A1 H1 A2 A3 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 A1 क्या हो जागा इसा लेफ्ट को सेट क्यों थोड़ा सा क्लियर फिक नहीं मैं इसका ले पाई हूँ देखे क्या क्लियर ली दन नमबर ओफ एलिमेंट्स इन एवान एच इस एम हो क्या आप लोग को दिख रहा होगा A1 एच में जो number of elements है वो number of elements कितना M and all the elements of A1 मतलब A1 एच में जितने भी element है वो आपस में अलाग-अलाग कोई भी दो element सेम नहीं है और सिंजी जा फाइनाइट ग्रूप देफोर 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 सच लेफ्ट को सेटार फाइनाइट और जी जो है न एक फाइनाइट ग्रूप है तो इसमें जो नमबर ओफ लेफ्ट को सेट बनेगा वह भी फाइनाइट होगा तो हम लोग क्या माल लेंगे एक के माल लेंगे ओके जो number of disjoint left को सेट होगा लेट के लेट के भी देन नमबर ओफ डिज्वाइन लेफ्ट को सेट तो जी जो होगा नजी वह एवन एच यूनियान a to h union मतलब कि यह सारे का union होगा जी अगर left को एक मैं आप लोग को प्रोपर्टी बताई थी जो हम लोग left को सेट लिखते हैं अगर सारा का union ले तो वह गूरूप बनके आ जाता है तो यहां से हम लोग को क्या आया यहां से हम लोग आया total number of elements in g total number of elements in g equal to number of elements in k left को सेट तो यहां से क्या देगा n equal to mk n order of group m order of h into k that means order of group upon order of subgroup equal to k that means the order of the subgroup h is a divisor of the order of group g पतलब हम लोग यहां जो हम लोग को proof करना थे language theorem में और जो order of subgroup h होता है for divisor होता है order of group g तो यह हम लोग प्रूफ कर लिया है next question क्या है prove that every subgroup of a cyclic group is cyclic अब हम लोग को प्रूफ करना है सब ग्रूप में prove that every subgroup of a cyclic group cyclic group prove that every subgroup of a cyclic group एक cyclic group मानेंगे उसका subgroup मानेंगे h मतलब एक cyclic group मानना है जी और उसका subgroup मानना है एच और हम लोग अप्रूफ करना है एच जो है न वह भी cyclic है मतलब एच ग्रूप में एच जो है न एच उसमें एच में जो भी elements होंगे न वह किसी खास खास क्या बोलते है एलिमेंट के पावर के रूप में उसको लिख सकते तो हम लोग उसको बोलते है क्या cyclic group cyclic group का आप लोग को definition पता होगा cyclic group में वो खुद अपने आप में ग्रूप होना चाहिए और एक ऐसा element एक्जिस्ट करना चाहिए उसमें जिसके integral पावर करने पे वो group के सारे के सारे element को exhaust कर दे ओके चलिया क्या है देखें let g be a group क्या है हम लोग का देखिए चलिया बी नमबर करते हैं let g be a group and h be a subgroup of g we have to prove that h is also a cyclic group तो हम लोग का g एक cyclic group है मतलब g में एक ऐसा element exist करेगा a जिसका integral पावर करने पे वो group के सारे के सारे element को exhaust कर दे मैं next page निकालती हूँ अच्छा इस page में यह है ओके देखें क्या लिखा हूँ है let g be a cyclic group and h be a subgroup of g we have to prove that h is also a cyclic group समझ में आया since g is a cyclic groups g जो है वो cyclic group है therefore there exist an element a belongs to g whose integral power whose integral power exhaust the group g ओके exhaust लिखावा है तो हम लोग मालने क्या g में जो है नो वो b belong कर रहा है तो यहां से हम लोग क्या cyclic group का generator क्या माने a मतलब a के power m करेंगे तो वो b के ब्रावर आएगा तो यहां से हम लोग क्या लेखेंगे then b equal to a power m for some integer m since h is a subgroup of g since h is a subgroup of g therefore h is itself a group जो h है वो सब्सक्राइब है अगर h subgroup है तो h अपने आप में ग्रूप होगा एच अपने आप में ग्रूप होगा मतलब ग्रूप के सारे पास्पले को सेटिस्फाइब करेगा वह होई लोग एक पावर में चलिए हम लोग क्या करेंगे लिस्ट पोजिटीव इंटीजर लेंगे एक लेंगे जो कि लिस्ट पोजिटीव इंटीजर एक विलॉंग्स टु एज और के जो है क्या है क्या लिस्ट पोजिटीव इंटीजर एक चोटा है एम से तो इसको के लेंगे लिख सकते एम एक वान प्लस टू निक सकते सांती से अराम से लिख सकते ना थिन एकम 3 प्लस 2 मतलब 5 बतलब कि वहीं तीन एकम 3 प्लस 2 पाच तो हम लोग लिख सकते हैं क्या ना तो उसी तरीके से यहां पर की is less than equal to m है तो m को हम लोग क्या लिख सथ के kp-r तो हम लोग को a care power m और a care power k – pizza अब हम लोग क्या करेंगे हम लोग क्या देखे हैं हम लोग देखे हे एक के बिलॉंग कर रही है है हैं एक दιटाफ है सब्सक्राइब करइक सब्सक्राइब कें सब्सक्राइब इनभर्फ एक्पलिंटेश और यहां प्यस्ति समय प्वाइन हब प्रइब लोग कर रहे हैं जो एलिमेंट यह यह दो चलिए यहां से और किसे बरावर है यह जो को कॉंट्राडिक्ट कर रहा है और यह कंट्राडिक्ट एक ही कंडिशन पहटाया जा सकता है जब आर का वैलू हम लोगा जीरो हो जाएगा this contradicts the fact that k is the least positive integer such that a k power k belongs to h this contradicts the fact that k is the least positive integer such that this this contradiction does not arise only if r equal to 0 अगर हम लोग r का value 0 लेते हैं तो यह contradict नहीं हो पाएगा तो hence m equal to kp तो a k power m यह आ जाएगा और a k power m को मलग किस चारी के सरी नोट कर सकते a k power k k power p मतलब इस element के इंटेग्राल पावर करने पर एच के सारे element को एक्जिस्ट किया जाता है तो हम लोग बोलेंगे क्या एक पावर किया जो है ना उस एच जो है ना उसका जेनरेटर हो गया okay that means every element of h can be expressed as an integral power of a k power k hence h is a cyclic group which generator a k power k तो यहां से हम लोग क्या बोलेंगे दस every sub group of a cyclic group is cyclic तो इस तरीके से हम लोग कोर्शन नमबर 8 का option number a b कर लिए 9 का a b कर लिए अब लोग 10 का a b करेंगे फिर 11 12 करके वीडियो को खतम करेंगे 10 का a चले देखें हम लोग तो अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक जरूर किजिए गा और इसमें कुछ एक दो जगह है वहाँ पर क्लियर नहीं लिखा वा था तो मैं फिर से इसका पेडिये बनाऊंगे और उसमें के लिए तो आप लोग को इस पीडियेफ के लिए तो चलिए हम लोग कोस्टन नमबर 10 का एक करते हैं अगर वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दिजिए होमोमोर्फेजम कहने का क्या मतलब है अगर एक ऑप्रेशन बी थो वह बड़ाबर होगा किसके एफ एक का इंवर्स के और थार्ड में क्या है एफ एन वन लीफ करना लेफ एक्वल टो ए तो चलिए हम लोग तीनों बारी-बारी-बारी प्रूफ करेंगे और समझेंगे first प्रूफ करना फर्स्त में हम लु criticism इसके यहां पर सब्सक्राइब तुरा से टाइबिग मिस्टिक नहीं विलकुल सही है व क्या मैंलेंगे safety of a दाइस हम लोग है यह किस प्रकार से डिफाइब के यहां पर फंक्सन यहां पर ये कोसन में जिसा चुह था तो इसको यह लिए ज्याधा बेटर रहेगा तो इसमें इसमें वह फ f e जो कि बराबर हो और किसको यह सोगा और इसका इसमें जाए तो तो डबन के ब्लॉब याप जो है ब्लॉब लेक्स के ब्लॉब पर देस एक ब्लॉब आप लोगों को समझने में दिक्कट आड़ी होगा रुख जाए समझा यह थोड़ा सा और डेटेल में लोग वह सिंपल होगा ये ईसकर वो क्या होगा हुआइए डैस ब्लॉब और टिस जो गज़ेए इसमें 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 अधे और हम लोग क्या देखिए हम लोग क्या देखिए इसमें वह यह बिलॉंग कर रहे तो देन एडाइस जो किसके ब्राबर हो जाएगा तो इक लिख सकते हैं इसमें इसे मल्टिप्लाइब करते हैं यह इसमें इसे मल्टिप्लाइब किये और यह जो फंक्षन है वह एक होमोमोर्फिज में तो इसको अलग अलग लिख सकते इसके बराबर है और यहां से मलों किसके बराबर आया है वह आया है हम लोग को इसका इधर वाले का यह देस्ट की हो जागा तो मतलब की आइडेस में क्यूंकि identity सब्सक्राइब कर देंगे और दोनों को कट कर देंगे तो यहां से क्या जाएगा किसको माने थे किसको माने थे तो इस तरीके से हम लोग का यह वाला प्रूफ हुआ नेक्स्ट के यह पेज में दुबारा लग गया हुआ através लिए यह कोशन कर लिए और यह हैंसे हम लोगा प्रूफ क्या करना है फेज्यों और जो हो इन वे किसको कि लेखा इसका इनवर्ष सब्सक्राइब je कि प् 思लब हुआ है तो इस्टेक्पढ़्यान चलाएं निकालेंगे इस दोनों को रिक्त लेंगे इसके मतलब के बुलते हैं इसी तरीके से लोग इसके निकाल लेंगे तो यह भी हम लोगो यह दोनों आपस में बराबर है वो इसके बराबर है दिस मीन्स वैट सब्सक्राइब कर सकते सब्सक्राइब कर सकते सब्सक्राइब क्या है हम लोगों का फिर आप लोगों को समझ में आएगा तो जब भी लाइफ में कभी फ отд only फ्रों कस्टन आता है तो हम लोगों को हम दोनों तरफ से देखना ओता है और फिर प्रूक्राइब करना होता है क्या हम लोग पहले क्या मानेंगे if जो बॉन है अगर if ब्रबर होगा क्या करेंगे अगर एक सब्सक्राइब पह성 अच्वानेगा वह प्रूब सी अगर कोई वी पोई इससमें विलोग कर रहा है तो इसके बरावर आता है ऑगला करना निकालेंगे तो हो ब्राबर होता है तो अगर 11 कोई भी फंक्शन वन न है अगर एक्षॉक्ष को माने थे माने थे विलॉंग्स करना लेफ मतलब callته पहला पार्ट हो को उसकोै कलता देखेंगे अब लोग मानें डिल्स किसे ब्राबर के ब्राबर करना हो हम लोग को लेकर करना होगा Onच है कि पृफ करना होगा colour कहीं एकशन में ब्राबर है w farmers फ का इन्वर्स तो यहां से क्या जाएगा एफ वी विका इνवर्स को सो इडिया और इलो ??? तो यहां से हम लोगों किया जाएगा एंटु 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 एंवर्स और एंटु एंटु एंवर्स किसके बराबर हो जाएगा तो यहां से हम लोगों किया है यहां से हम लोग आया यह जो बिलॉंग कर रहा है किसमें बिलॉंग कर रहा है करना लेफ में करना Salesforce से ब्लाबर को सा कॉषन का और एंवर्स तो मुझा इंपदिक है तो पो इस्ति तरीके से चूब मोर्ध होता है यहां से करें यहां से इंपदाइ करेंगे हैं मुझा है और वी आपस में बढाभर है तो हम लोग क्या देखिए लोग देखे एक पर एक बराबर तो वह इंप्लाई कर रहे है यह और भी आपस में बराबर है तो हम लोग क्या बोल चकते हैं यहां से एक 11 function है तो यह हम लोग कौन सा question देखे 10 का ए देखे ए उसका 10 का बी भी करेंगे उसके फिर हम लोग next question करेंगे आप लोग टेंशन मत लेजिए ओके लोग का next question क्या है प्रूब डैट एवरी cyclic group of infinite order is isomorphic to the additive group z plus of integer तो देखे क्या है आप लोग को आप लोग को प्रूफ करना है एक cyclic group है और एक है आप लोग का additive group क्या है आप लोग का एक cyclic group है और एक additive group है आप लोग को प्रूफ करना क्या है यह दोनों जो है ने वह आपस में isomorphic है दोनों आपस में isomorphic है वह हम लोग किस तरी से प्रूफ करते यह सुनिए isomorphic का definition होता है पहले isomorphic होने के लिए उसको isomorphism होना होता है और isomorphism का definition कहता है दो पॉइंट में इसका definition है अगर आप लोग को कोई भी जो ग्रूप है ना वह isomorphism कर रहा है तो उसके लिए आप लोग को पहला condition होना चाहिए वह जो है ना function हों मॉमॉर्फिज्म है और डूसरा जो है ना वह proof करना होगा दूसरा जो है वह क्या है 11 on the function होने का definition है अगर कोई भी अगर कोई भी function जैसे f है okey f of A भी है तो अगर f homomorphisme है तो वह बराबर होगा किसके f of A into f of B के okey यही हम लोगका बिद्ट का ठीफिनिसंट कहता है और वन वन अगर पूर्फ करना है तो हम लोग को एक इपल टुट वी लेकर चलना होता है और इंप्लाइब करवा देना होता है क्या एओ भी आपस में बढ़ा है कि तो छलिए हम लोग ले लिए क्या ले लिए और एक Z additive group ले लिए ओके additive group है और जी क्या है cyclic group let G be a cyclic group with respect to multiplication okay multiplication के respect में जी जो है cyclic group है और कोई भी cyclic group होता है तो उसके पास एक generator जरूर होता है और A B its generator since G is in infinite order G जो है उसका हम लोग का order जो है वो infinite है तो अगर G अगर infinite order है मतलब कहने है का मतलब है जी के पास infinite number of elements है तो जी के elements को लिखना चाहिएगा तो infinite term में लिख दीजिएगा ओके इस तरीके से इसमें term में a है a1 a2 है a3 है और एक पावर माइनस 1 एक पावर माइनस 2 मतलब यह सारे पूरा infinite term है जी ओके और additive group में क्या मतलब additive group of integer तो इंटीजर लेना है तो हम लोग इसमें इंटीजर का एक ग्रूप बना लिए अब हम लोग क्या करेंगे हम लोग function को define करेंगे function कैसे define करेंगे function cycle group से additive group मतलब जी से जेड लेटे मैपिंग एफ जी से लेके जेड तक बीडिफाइन वह किस प्रकार्ट डिफाइन है देखें डिफाइन जो कि हम लोग एफ ऑफ एक की पावर एंड जो है वो क्या निकल के दे रहा है वो एन निकल के दे रहा है oris of a कि一 जो हाँ जो हम लहें काँ लोग कर रहा है और दो दोनों करेंगे हम लोग दो डोनों का मतलब ऐन बोन और प्रोडवल गार्व sì कि इंदे है को वह मल्टिप्लिकेशन के साइकली ग्रूप हम लोग मल्टिप्लिकेशन के रूप आप यह निकालेंगे तो यह किसके बराबर आजाएगा यह जो होमोमोर्फिज्म का जो यहां पर अप्रेशन कुछ भी हो सकता एकवल टू एफ आप यह प्लस एन और इसको क्या लिख सकते है इसका कंडिशन क्या हो जाएगा एक पावर एम अलग कर देंगे और इसको यह पावर एन अलग कर देंगे पहले द्यान से सुनिए आप लोग साइब में कुछ गलत भी बोल दियोंगे आप लोग क्या लिए यह दोनों इलिमेंट लिए और यह निकाल लाए हम लोग को तो यह दोनों मतलब कि अगर बेस तो पावर जूट जाएगा इतना समझ गया और मैपिंग का डिफिनिशन क्य अब लोग कोई भी दिकत नहीं होगी माने थे एक mapping जो की था कहा से कहा सक था G एक cyclic group था और Z जो की additive group था उसके दोनों का mapping जो माने थे वो हम लोग प्रूफ कर दी क्या homomorphism में अब हम लोग की बारी ये प्रूफ करने का ये one one on on two है तो clearly F is on two, okay F जो है वो one two होगा, on two होगा because every element X belongs to Z is an image of every element A के पावर X belongs to Z under the mapping F और F जो है वो one one होगा क्योंकि अगर हम F of A के पावर M equal to F of A के पावर N करते हैं तो इसका definition क्या बोलता है M आएगा और इसका definition क्या बोलता है N आएगा, okay तो यहां से हम लोग क्या बोल सकते है A के पावर M equal to 1 पावर N अगर F isomorphize में है तो हम लोग यहां से बोल सकते है G is isomorphic to Z तो हम लोग इस तरीके से question number 8 का option number AB कर लिए 9 का मतलब कि जो भी था 8 था 9 था 10 था सबका AB कर चुके अब हम लोग का 11 12 सिर्फ दो कोशन बाकी है चलिए 11 का A करते है 11 का A बहुत ही easy है और 11 का भी थोरा सा आप लोग को समझ में समझाने में अधिक्कत होगी और 12 है बहुत ही लंबा है homomorphism of ring का जो है न उसका पुरा प्रूफ करना है statement भी देना प्रूब भी देना है चलिए 11 का एक है give an example of a commutative ring with unity which is not an integral domain तो पहले समझी है आप लोग को क्या बोला है आप लोग को बोला एक ऐसा example देने के लिए जो commutative ring with unity तो है लेकिन वो integral domain नहीं है तो सबसे पहले आप लोग को पता होना चाहिए आखिरकार इसका definition क्या होता है है commutative ring with unity और इंटेगरल domain का तो देखें इंटीगरल domain का definition हम लोग क्या होता है इंटेगरल domain के लिए हसे पहले लोग दिखाते हैं यह commutative ring of unity है और उस पर लोग दिखाते इसमें zero diviser जो है न वह एक जिस्ष्ट नई करता है क्या दिखाते है इसमें 0 divisor exist नहीं करता है 0 divisor क्या होता यह समझे पहले अगर हम लोग देखे ए भी लिखा हो है कहीं पर अगर ए भी का equal to 0 आएगा ओके ए भी ए भी equal to 0 क्या आएगा कहने का क्या मतलब है देखे ए भी equal to 0 काँ आसकता है आखिर a 0 होगा तो a w equal to 0 होगा या फिर b 0 होगा तो a w equal to 0 होगा लेकिन 0 divisor किसको बोलते है अगर a b zero नहीं है औके और b b zero नहीं a b zero नहीं है b b zero नहीं फिर भी यह 0 आजाए तो हम लोग बोलते है हा यह इसके पास 0 divisor अग्जिस्ट करता है और integral domain का definition कि अभी तक मैं सिर्फ आप लोग को इंटिग्रल डोवन का डिफिनिशन होता है वह कॉम्यूटेटिव इंग विथ यूनिटी होना चाहिए और उसके पास जीरो डिवाइजर एक्जिस्ट नहीं करना चाहिए कहने का क्या मतलब है इसके पास एबी इक्वल जीरो के नहीं आन चाहिए तो चलिए सबसे पहले हम लोग दिखाएंगे क्या कि एक्जामपल देते हैं और उसको दिखाते है क्या वह जो है न वह कुम्यूटेटिव इंटी है उसके पास पास जीरो डिवाइजर भी एक्जिस्ट करता तो मतलब यह इंटिक्रल डोमेन नहीं है क्योंकि चलिए को में नहीं है न सबसे पहले यह मैं बता रहती हुआ को मुटेटिव इंटी टिखाते हैं तो क्योंको बहुत सबस्क्राइब को सटिस्ट्फाइक करना होता है वह मैं आप लोग को याद दिलाती हूँ पहले एडिसन की के स्में लोग कर वाएंगे फिर एसोसी एट करगे और पिर मैं की केस के से क्लोजर एलेब और फिर हम लोग employees degree इस अगे करेंगे तो हम लोग लेंगे सरे सुनिटेड रिंग ज creditेटी है और उसके छ फार्च गोशाडा कि शेथा उनिद्द सक्रच तो अच्छे तरीके समझाई थी आप लोगों को आता ही होगा फिर भी मैं थोरा सा बता देती हूँ कैसे को बनाते मुल्टिप्ली के से यह प्लस है तो दोनों को जोड़िए से जब भी आता है तो हम लोग कि सिख से डिवाइड करते बहलें करते हैं के रिवेंडर करते हैं या थैसे में एक जादा आए एक यहांपर अचेएक लिखेंगा है दिखाएंगे और श्रोट से आ दिखा यह सारे दिखाएंगे और दीषके क्लोजर लोगे करें क schauen बड़ोगता हुआ बरी से करते हैं सभी आप लोग कोको अभी सबसेंद करके तीसरे के साथ तोनों वेलिमेंट दिखेंगे पहले क्लोजर अपसींदफ और वेरी वेडिफाइड邨 को करवाएंगे को कर वाइंगे यूनिती सब्सक्राइब कर वंड दिए Given यह लोग दिखाना है तो नाव लिए दो लिए और एक तीन लेंट लेना है दो जीरो के बराबर नहीं है और यह बिलॉंग कर रहा है तो दोनों का यह लोग यहां पर क्या करेंगे सिक से डिवाइट करेंगे तो यहां पर टुन जिरो हो जाएगा यहां पर टून जिरो अलिमेंट सब्सक्राइब यह लोगा कॉम्यूटटी बिरिंग विद यूनिटी अलिमेंट इसमें क्या प्रूफ करना है एक कॉम्यूटटी बिदिध यूनिटी होगा क्या कॉम्यूटटी बिद यूनिटी बतलब वही जाल साधा सारा पॉस्पिलेट एडिशन में प्लोजर लव एसोसिएटी बलव एक्जिस्टन्स ओफ जीरो एलिमेंट एक्शिस्टन्स ओफ निगेटिव एलिमेंट कॉम्यूटेटिव लोग फिर मल्टिप्लिकेशन में सब्सक्राइब करना होगा इसके लिए दोनों तरब से करना होगा सबसे पहले हम लोग कमान लेना होगा इसके पास कोई भी नॉन ट्रिवेल आइडल नहीं है तो हम लोग का यह फिल्ड है और मतलों कि दोनों तरब से इफ और लिए फाला करने से जब भी आता है तो दोनों तरब से प्रूफ करना होता है तो एलेवन का भी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे ओके और टुव कि इसी वीडियो में कर लेते हैं आप लोग टेंसर नहीं लेजिए फिर जो छूट जाता है वह छूटा ही रहे जाता है जैसे 2015 का भी एक कोशन छूटा था इसको देखिए क्या स्टेट इंप्रूब्ड फंडामेंटल थियोरम फोमोर्फीज्म उफेडिंग तो इस्टेट क्या होता है। तक चुक है मैं सोची हो जाएगा लेकिन नहीं हो पाएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिक मैं वीडियो और हाथ 2015-2016 के लगभग मतलब एक वीडियो में 10 को सन अप लेगों कम्प्रेट करवारी दस दूना 20 20 को सन कम्प्रीट हो चुका है तक के लिए तब तक के लिए इस को देखी और इंज्योई के लिए तब तक के लिए मिलते हैं 2017 के आख चेकर लिबरा ये कोसन मेंगे सलूसन के लिए तब तक के लिए बाई